हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? जैसे आपको पता ही है, इस cardigan के मैं वन बाय वन आपके साथ सारे पार्ट शेयर कर रही हूँ और आज मैं जो आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो cardigan से लेकर ही है, लेकिन इस cardigan से नहीं, आप कोई भी cardigan बनाते हो जिसके साथ आप डिज़ाइनर पट्टी बनाते हो या सिंपल उल्टी उल्टी सिलाइयों की या फिर सीधी उल्टी सिलाइयों की, तो कई बार हमारे साथ ऐसा हो जाता है, कई बार वूल की वजह से या कई बार कोई भी चीज़ ऐसी होती है जिससे हम बनाते हैं, लेकिन ये button Patti कई बार तो बहुत loose और कई बार बहुत tight हो जाती है। तो उसे हम ठीक कैसे कर सकते हैं अगर हमारी button Patti loose या tight हो रही है, ऊपर चढ़ने लग जाती है, जैसे कि इस cardigan में मेरे साथ हो रहा है। देखिए ये वाला पार्ट मैं बना रही हूँ तो आप देख रहे होंगे, देखिए मैंने सिंपल इसे ऐसे रखा हुआ है, button Patti के फंदे इस सिलाई में है और ये ऐसे है। तो बीच बीच में मैं इसकी क्या कर रही हूँ कि सिर्फ button Patti की रो बना रही हूँ, ये सारा छोड़ रही हूँ क्योंकि इस cardigan में button Patti चढ़ रही है। ठीक है, तो आप देखिए कितना फ़र्क है। सिंपल मैंने सिर्फ ऐसे ही रखा हुआ है इसे, तो देखिए यहाँ पर भी दो सिलाइयों का फ़र्क डल गया है। तो इसे आप ठीक कैसे कर सकते हो, क्योंकि चढ़ी हुई button Patti हो या loose हो, देखिए इस तरह से अगर आपकी button Patti चढ़ रही है या loose है तो दोनों बिल्कुल अच्छी नहीं लगती हैं। तो हम इसे कैसे ठीक कर सकते हैं, देखिए ये मैं आपको बताती हूँ। आपने सिंपली जैसे अपनी button Patti आप बना रहे हो ना, पहले तो वैसे ही आपने सिंपल इसे बना लेना है। ठीक है, इस फंदे को उतारूंगी मैं इस रो में, जैसे मैं बना रही हूँ सिंपल मैं वैसे ही इसे बनाऊंगी। देखिए इसे उतार लिया, इसे बनाया, इसे उतारा, इसे बनाया, इसे उतारा, इसे बनाया, इसे उतारा, धागा दूसरी तरफ, ये फंदा सीधा। ठीक है, अब उल्टी तरफ से देख लीजिए, उल्टी तरफ से हमने कैसे करना है। ये फर्स्ट फंदे को उतारा और ये button Patti वाले पहले फंदे मैं उल्टे सारे ये उल्टे ही बना लूँगी। ये हमारा चैन वाला फंदा भी हम उल्टा बनाएंगे, इसके साथ एक फंदा मैं और यहाँ से उल्टा बना लूँगी। ठीक है, इस फंदे को उल्टा बनाने के बाद अब यहीं से मैं वर्क को टर्न करूँगी, आगे हमने कुछ नहीं करना है। इस फंदे को उतारा, अब इस चैन वाले फंदे को तो हर बार हम उतारते हैं, इसे उतार लेंगे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, जो हमारा button Patti में डिज़ाइन चल रहा है ना, सेम उसी डिज़ाइन को फिर से बनाएंगे ऐसे।
ये सीधा, ठीक है। अब हमने क्या करना है, इस button Patti वाले फंदों को और ये पूरी रो हमने बनाकर अपनी कंप्लीट कर लेनी है। और यहाँ पर भी देखिए इस फंदे को अब बनाएंगे ना थोड़ा सा tight यहाँ से, ताकि कोई भी यहाँ पर हमारा होल ना आए और ये बिल्कुल सेटिंग से बने। बाकी आगे हमने अपने डिज़ाइन के हिसाब से ही रो बना लेनी है। तो ये रो कंप्लीट कर कर आगे दिखाती हूँ आपको। तो देखिए इससे ये button Patti में कितना फ़र्क पड़ गया है सिर्फ दो रो डालने से। देखिए अब हम देखिए जो सीधी तरफ से ये वाली सिलाई डाल रहे हैं, सिर्फ ये वाली सिलाई यहाँ पर डलेगी। और अगर आपको एक बात और बता दूं, अगर आपकी button Patti loose हो रही है, loose button Patti को कैसे tight करना है, आपने ये पूरा पल्ला यहाँ तक बना लिया, आपकी button Patti loose है तो हर पाँच सात रो के बाद आपने button Patti के फंदों को छोड़ देना है। यहीं से देखिए ये button Patti के फंदे हैं जो एक फंदा उतारा हुआ है, इसे भी ऐसे ही छोड़ देंगे, इसे भी नहीं लेंगे। यहाँ से वर्क को टर्न करेंगे, इस फर्स्ट फंदे को उतारने के बाद धागा दूसरी तरफ करना है और आपने अपने डिज़ाइन के अकॉर्डिंग ये सारा बुनना शुरू कर देना है। तो दो रो हमारी यहाँ पे ज़्यादा डल जाएंगी और ये button Patti की दो रो जो मिस हो जाएंगी उससे जो button Patti हमारी loose हो रही है वो tight होने लग जाएगी अपने आप, ठीक है। तो इस तरह से हम अगर button Patti tight या loose हो रही है, बहुत क्वेश्चन आते हैं इस बारे में, कई बार हाथ का फ़र्क, सिलाई का फ़र्क, वूल का फ़र्क, कुछ भी हो जाता है तो हो जाती है ये प्रॉब्लम। बहुत इजी है, सॉरी बहुत इजी है इसे ठीक करना, कोई भी मुश्किल नहीं है, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, तो घबराना नहीं है, बड़े आराम से बनता जाएगा। ये cardigan बहुत अच्छा, बहुत प्यारा बन रहा है, तो ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा। जिसके भी लिए बनाना चाहते हो ना cardigan, तो इसे बनाइए। ये गर्ल्स और लेडीज़ दोनों में बहुत अच्छा बनकर आएगा। तो अगर आज की वीडियो प्लीज़ थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो ना आपको, तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day.